शहर में स्टूडेंट्स ने एक नए तरीके से PPE किट पहन कर होली खेली और लोगों को कोरोना के प्रती जागरोग किया शहर के फ्रीगन शेत्र में होली परव पर कुछ स्टूडेंट्स ने अनोखे अंदाज में होली परव मनाया स्टुडेंट ने पीपी किट पहन कर लोगों को कोरोना से बचाओ के साथ ही होली पर्व मनाने का संदेश दिया साथ ही सभी को मास्क पहन कर होली खेलने की अपिल भी की खुद ने भी किट पहन कर सड़कों पर होली खेली देश भर में सोमवार को होली पर उत्सा और उमंग के साथ मनाया जा रहा है ऐसे में जिला प्रशासन और पुलिस विभाग द्वारा उज्जेन शहर में कोरोना संक्रमन बरते प्रभाव को ध्यान में रखते हुए होली के सारवजनिक कारेक्रम पर पूर्न रूप से प्रतिबंध लगा गया है वही मुख्यमंत्री शिवराजसिय चोहान और प्रशासन ने लोगों को अपने घरों में रहकर होली खेलने की अपिल भी की है इसी बात को ध्यान में रखते हुए उज्जन के कुछ यूवा स्टूडेंट्स ने होली खेलने का अनोखा तरीका निकाला सबी स्टूडेंट्स पीपी कीट पहन कर फ्रिगन शेतर पहुँचे जहां पर उन्होंने एक दूसरे को रंग लगा कर होली का पर्व उत्सा के साथ मनाया कर दो दूसरे का अनृर्ग कर का अनोखा बाद फुम्यं से वित्तूडेंट-नलमाइफे जेदर हैं टाहिए झाल कर फोलन में को अचिक्काAN来व जाए हैऽ हुआ है हो जक्जान है वही लोगों को कोरोना से बचने के लिए सभी गाइडलाइन का पालन करने का संदेश भी दिया इस सुडेंट्स ने बताया कि कोरोना संक्रमन का प्रभाव लगातार बढ़ रहा है जिससे कई लोगों की जान जा चुकी है ऐसे में एक और जहां परंपरा का पालन करना ज़रूरी है वही सभी को शासन की गाइडलाइन का पालन करना भी अनिवारे है इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज सभी स्टूडेंट्स ने पीपी कीट पहन कर होली का पर्व मनाया आज सभी को होली की बहुत बहुत शुब कामना है आपको भी हम होली खेलने के लिए पीपी कीट का यूज कर रहे हैं जिससे की लोगों को हम संदेज दे सके हैं उज्जे नवाशियों को संदेज दे सके होली खेलने पर कोरोना से बचकर होली खेलें सबी लोग जो हम लोग मास्क नहीं पहन पा रहे हैं उनको हम एक थोड़ा सा सजेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग मास्क पहन कर होली खेले और बहार निकले इसलिए आज हमने थोड़ा सा सभी लोग हम students हैं तो हमने अलग से सोचा कि लोगों को संदेज देने के लिए पीपी कीट पहन कर हौली खेली जाए इसलिए मुझेन मास्ची को संदेज देना चाहें कि कोरोना से बचना है तो मास्क पहनना जरूरी है